हरे कृष्णा। हिंदू धर्म में परिवर्तनी एकादशी एक महत्वपूर्ण एकादशी मानी जाती है और यह एकादशी हर साल भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की ग्यारहवीं तिथि यानी एकादशी को मनाई जाती है। इस दिन भगवान श्री हरि विष्णु के वामन अवतार की पूजा की जाती है। कहा जाता है कि इस दिन भगवान श्री हरि विष्णु अपनी योग निद्रा में लीन रहते हुए करवट लेते हैं, इसीलिए इसे परिवर्तनी एकादशी भी कहा जाता है और इसे पद्मा एकादशी और पार्श्व एकादशी के नाम से भी जाना जाता है। हिंदू धार्मिक मान्यताओं के अनुसार जो भी भक्तिपूर्ण समर्पण के साथ इस व्रत का पालन करते हैं, उन्हें अच्छे स्वास्थ्य, धन और सुख की प्राप्ति होती है। इस दिन भगवान विष्णु की आराधना करने और दीन दुखी निर्धन लोगों को दान देने से पिछले जन्म के सभी पापों का नाश हो जाता है। इस शुभ दिन पर व्रत रखने से लोगों को मृत्यु के बाद मोक्ष की प्राप्ति होती है। परिवर्तनी एकादशी पवित्र चातुर्मास के समय आती है, इसीलिए इस एकादशी को सबसे शुभ और सर्वोच्च एकादशी माना जाता है। ब्रह्मवैवर्त पुराण में धर्मराज युधिष्ठिर और भगवान श्री कृष्ण के बीच हुई एक गहन वार्ता में परिवर्तनी एकादशी के महत्व के विस्तार को बताया गया है। इस दिन दान करने से न केवल जरूरतमंदों की मदद होती है, बल्कि दान देने वाला व्यक्ति भी धार्मिक और आध्यात्मिक रूप से समृद्ध होता है। दान का अर्थ है अपनी संपत्ति, समय और ऊर्जा को दूसरों के लाभ के लिए अर्पित करना और सनातन परंपरा में दान को आत्मिक उन्नति का भी साधन माना जाता है। उपनिषद में दान का उल्लेख करते हुए कहा गया है, सरदाम देयम ए सरदाम अदेय, अर्थात हमेशा पूरी श्रद्धा और भाव के साथ दान करना चाहिए, बिना श्रद्धा के दान कभी नहीं देना चाहिए। श्री गोस्वामी तुलसीदास जी कहते हैं, प्रगट चारी पद धर्म के कली, महु एक प्रधान, जैन केन विधि दीन दान कर कल्याण। अर्थात धर्म के चार चरण सत्य, दया, तप और दान प्रसिद्ध हैं, जिनमें से कलयुग में एक दान रूपी चरण ही प्रधान है, जो किसी प्रकार से भी दिए जाने पर दान कल्याण ही करता है। इसीलिए एकादशी पर सभी भक्तों को अपने और अपने परिवार के कल्याण की कामना से दान अवश्य करना चाहिए। इसी पवित्र दिन पर मैया यशोदा ने जलाशय पर जाकर श्री कृष्ण के वस्त्र पहली बार धोए थे, इसी कारण इसे जल धूनी क्यास भी कहते हैं। मंदिरों में इस दिन भगवान श्री हरि विष्णु की प्रतिमा या शालिग्राम जी को पालकी में बिठाकर पूजा अर्चना के बाद ढोल नगाड़ों के साथ शोभा यात्रा निकाली जाती है, जिसे देखने के लिए भक्त उमड़ पड़ते हैं। और जो भी भक्त इस दिन भगवान विष्णु के वामन रूप की पूजा करता है, वह तीनों लोक और त्रिदेव की पूजा कर लेता है। इस बार भाद्रपद शुक्ल पक्ष की एकादशी प्रारंभ होगी तेरह सितंबर शुक्रवार रात दस बजकर इकतीस मिनट से, जिसकी समाप्ति चौदह सितंबर दिन शनिवार को रात आठ बजकर इकतालीस मिनट पर होगी। इसीलिए इस बार केवल चौदह सितंबर दिन शनिवार को ही परिवर्तनीय एकादशी का व्रत रखा जाएगा। और व्रत से एक दिन पहले दसवीं तिथि के नियमों का पालन करके व्रत रखने के बाद अगले दिन रविवार को व्रत का पारणा किया जाएगा।
द्वादशी तिथि प्रारंभ होगी 14 सितंबर शनिवार रात आठ बजकर बयालीस मिनट से और द्वादशी तिथि समाप्त होगी 15 सितंबर रविवार शाम छह बजकर बारह मिनट पर। व्रत का पारणा 15 सितंबर दिन रविवार को सुबह छह बजकर सत्रह मिनट से नौ बजकर दस मिनट के बीच में किया जाएगा। एकादशी व्रत का पारण हमेशा निर्धारित मुहूर्त में करना चाहिए और एकादशी के दिन भूलकर भी चावल या चावल से बनी वस्तुओं का, लहसुन, प्याज आदि का सेवन नहीं करना चाहिए। दसवीं तिथि को तुलसी के पत्ते तोड़कर रख लिए जाते हैं, क्योंकि एकादशी के दिन तुलसी के पत्ते तोड़ना वर्जित माना जाता है। इस बारे में और अधिक जानकारी जानने के लिए हमारे चैनल पर आगे आने वाली वीडियो को जरूर देखिएगा। जानकारी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में जय श्री कृष्णा जरूर से लिखिएगा।